नमस्कार। पिछले हफ्ते हमने नॉन agri कमोडिटीज़ यानी प्रेशियस मेटल्स, base metals और एनर्जी कॉम्प्लेक्स में काफ़ी उठापटक का माहौल देखा। इसके दो बड़े कारण थे। एक था कि जो यूएस फेडरल रिजर्व है उसकी जो एफओएमसी कमेटी है उसने ये एक तरह से डिक्लेयर किया है कि नवंबर से टेपरिंग यानी जो बॉन्ड परचेजेस होती हैं हर महीने 120 बिलियन डॉलर की, उसमें कमी लाई जा सकती है क्योंकि यूएस economy अच्छा परफॉर्म कर रही है। और साथ ही साथ चीन में जो एवरग्रैंड, जो उनकी रियल एस्टेट का काफ़ी बड़ी कंपनी है, उसको लेकर उसकी डेट रिपेमेंट को लेकर जो दिक्कतें हैं, साथ ही जो चीन में पावर क्राइसिस है उसको लेकर जो दिक्कतें हैं, उसके वजह से हमने सभी काउंटर्स में काफ़ी उठापटक का माहौल देखा। शुरुआत gold से करते हैं। हमने gold में देखा कि जिस प्रकार हमने पिछले हफ्ते डिस्कस किया था कि 1720 से 1730 डॉलर तक प्राइसेस ज़रूर जा सकती हैं, लेकिन वहाँ से एक उछाल देखने मिलेगा, तो एग्जैक्टली वही होते हुए देखा। 1720 के करीब जाकर हमने एक 1760 डॉलर तक का एक बाउंस बैक आते हुए देखा। डोमेस्टिक बाजार में हमने पैंतालीस सात सौ का जो सपोर्ट है वो ब्रॉडली होल्ड करते हुए देखा बाजार को, और अपसाइड में हमने देखा कि 46,500 का एक बढ़िया पॉजिटिव क्लोज देने में कामयाब हुआ। आने वाले हफ्ते में मुझे लगता है कि छियालीस हज़ार छियालीस एक सौ के करीब gold ज़रूर दिखेगा, वहाँ तक बाइंग की पोजीशन बनाई जा सकती है। और इस बार अगर रैली आती है तो सत्रह सौ पचासी डॉलर यानी डोमेस्टिक फ्रंट पे 47,000 के काफ़ी नज़दीक प्राइसेस जा सकती हैं। वहीं चांदी में हमने 22 डॉलर्स का जो सपोर्ट हम पिछले हफ्तों में काफ़ी टाइम डिस्कस कर रहे थे वो टेम्पररी ब्रीच होते हुए देखा, यानी 21.3, 21.4 डॉलर्स के करीब प्राइसेस को जाते हुए देखा। लेकिन जो क्लोज है, हफ्ते का क्लोज है, हमने बाईस डॉलर पचास सेंट के आसपास आते हुए देखा है, यानी क्लोजिंग बेसिस प्राइसेस बाईस डॉलर होल्ड कर चुकी हैं। वहीं अट्ठावन हज़ार का जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट था वो टेस्ट हुआ, जो पिछले साल भी टेस्ट हुआ था, वहाँ से हमने अच्छी रैली देखी थी। इस बार भी मुझे लगता है कि जो क्लोज है 60,500 के ऊपर का आया है और ऐसा लगता है कि अब जो डिप आएगी वो एक बाइंग अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करेगा बाजार, और अपसाइड में लगभग बासठ हज़ार पाँच सौ तक के स्तर हमें देखने मिल सकते हैं, या स्पॉट सिल्वर में 23.5 डॉलर्स तक के लेवल हमें देखने मिल सकते हैं। तो डिप बाइंग मैं gold और सिल्वर दोनों में ही रिकमेंड करना चाहूँगा। वहीं एनर्जी कॉम्प्लेक्स में हमने एक चॉपीनेस देखी, लेकिन जनरली जो बायस था वो बाय ऑन डिप था और ये हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। पाँच चार सौ अस्सी का जो लक्ष्य था वो हासिल हो चुका है। इनफैक्ट अब उस रीजन में एक सपोर्ट बनता हुआ दिख रहा है पाँच चार सौ अस्सी से पाँच हज़ार चार सौ तीस में कच्चे तेल में, और ऐसा लगता है कि पोजिशनल बेसिस पे जब तक 5350 का स्तर नहीं निकलेगा तब तक जो भी डिप आती है पाँच चार सौ अस्सी से पाँच चार सौ तीस के बीच वहाँ पर खरीदारी की जा सकती है। इमीडिएट टारगेट 5740 का होगा और ओवरऑल मुझे लगता है कि 5880 तक के दाम भी हमें देखने मिल सकते हैं, यानी डब्ल्यू टी I crude में अस्सी डॉलर के ऊपर का उछाल भी हमें देखने मिल सकता है। वहीं नेचुरल गैस में हमने काफ़ी बढ़िया तेज़ी देखी और उसके बाद एक करेक्शन भी आते हुए देखी है।
तो जो हमने पिछले हफ्ते डिस्कस किया था कि यदि तीन सौ पचास का सपोर्ट होल्ड कर जाता है और 405 के ऊपर प्राइसेस निकलती हैं तो हमें 440 और 475 से 78 तक के लेवल देखने मिलेंगे। हालांकि 470 के काफ़ी करीब गई हैं प्राइसेस, उसके बाद एक करेक्शन देखने मिली है, लेकिन मोर इंपॉर्टेंटली 405 का जो सपोर्ट है उसके ऊपर सस्टेन होने में कामयाब हैं। तो मुझे लगता है कि जब तक ये सपोर्ट होल्ड कर रहा है तब तक इमीडिएट तौर पे चार सौ चालीस और उसके ऊपर अगर फिर से निकलती हैं प्राइसेस तो 478 तक के दाम भी हमें नेचुरल गैस में देखने मिल सकते हैं। वहीं basemetals का की बात करें तो चीन में जो इलेक्ट्रिसिटी क्राइसिस है, क्योंकि वहाँ कोल यानी कोयला काफ़ी महंगा हो गया बिकॉज ऑस्ट्रेलिया जो उनका एक्सपोर्टर था उससे अभी फ़िलहाल एक्सपोर्ट्स नहीं आ रहे हैं। चाइना में जो economy है इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन के लिए 40 से 50 प्रतिशत कोल पे डिपेंडेंट है। तो उसके चलते हमने देखा कि काफ़ी फैक्ट्रीज़ में और यहाँ तक कि घरों में भी इलेक्ट्रिसिटी जो है उसकी कमी हो गई है, कटौती की जा रही है। तो इसके चलते हमने basemetals में क्योंकि रिफाइनरी डिमांड जो है वो कम हुई है, उसके चलते हमने कॉपर में दोबारा 690 से 685 तक प्राइसेस को फिसलते हुए देखा, लेकिन हफ्ते का क्लोज आते आते हमने दोबारा तेज़ी के साथ क्लोज आते हुए देखा, यानी 706 के ऊपर का क्लोजिंग देखा है। आने वाले कुछ हफ्तों में मुझे लगता है 690 से 730 का दायरा बना रहेगा, तो इस दायरे में ट्रेडिंग की जा सकती है। एल्यूमिनियम में तेज़ी का रुख बना रहेगा। एल्यूमिनियम में अगर 225 से 224 के करीब मिले तो वहाँ पर बाइंग करके चला जा सकता है और 235 तक के लक्ष्य दोबारा हासिल होंगे, ऐसा मेरा मानना है। आ, वहीं निकल में भी मुझे लगता है कि 1350 से 1340 के करीब एक बार बॉटम आउट होने की संभावना है और अपसाइड में दोबारा हमें 1460 तक के लेवल एम सिक्स पर देखने मिल सकते हैं। तो ये था एक जायज़ा कि जो मेजर कमोडिटीज़ है उसमें क्या रुख रह सकता है आने वाले हफ्तों में। धन्यवाद।